इंदौर शहर के विकास और इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर RED INDIA 24 ने इंदौर कलेक्टर आशीष सिंह से चर्चा की। इस दौरान कलेक्टर ने शहर के विकास के लिए लागू होने वाले प्लान और नशे के खिलाफ आचार संहिता के बाद बड़ी कार्रवाई करने के संकेत दिए हैं।
नमस्कार, मैं प्रियंका पांडे और आप देख रहे हैं हमारे साथ RED INDIA 24। मेरे साथ जुड़ चुके हैं इंदौर के जिलाधीश, जी हाँ, आशीष सिंह। आपको बता दें कि मध्य प्रदेश के सर्वाधिक संवेदनशील अधिकारियों में इनकी गिनती होती है और इंदौर यानी कि अहिल्या नगरी की नब्ज को जितनी बारीकी से आशीष सिंह समझते हैं शायद ही कोई समझ पाता होगा। कलेक्टर साहब, इंदौर में आप अन्य अलग अलग पदों पर जैसे रहे तो इंदौर की नब्ज को बहुत अच्छे तरीके से समझते हैं और इंदौर के विकास की असल गति क्या होनी चाहिए इसे भी आपसे बेहतर शायद ही कोई समझ पाता है। कैसे देखते हैं?
देखिए, प्रत्येक प्रशासनिक अधिकारी की जिम्मेदारी होती है कि जहाँ पर भी उसकी पदस्थापना होती है वहाँ पे सारी परिस्थितियों को समझे और जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, चाहे वो जनप्रतिनिधि हों, चाहे वो मीडिया के लोग हों, समाज के लोग हों, उनसे सबसे फीडबैक लेके उसके आधार पर आगे काम की दशा दिशा तय करे और उसी के आधार पर काम करें। तो यहाँ पर भी वही चीज़ लागू होती है और इंदौर में सभी जितने भी ग्रुप्स हैं, चाहे वो जनप्रतिनिधि हों, मीडिया हों, दूसरे समाज हों, जो व्यावसायिक यहाँ के संगठन हैं, उन सबका चूँकि सहयोग किसी भी अब काम करने के लिए जाइए तो बहुत अच्छे ढंग से मिलता है, इसीलिए यहाँ पर काम करना थोड़ा आसान हो जाता है।
विकास का क्या पैमाना आप मानते हैं? आपके नज़रिए से डेवलपमेंट की एक एक्चुअल डेफिनेशन क्या होनी चाहिए?
देखिए, अगर इंदौर के संदर्भ में हम लोग बात करें तो विकास जो है वो एक एक तरीके से बहुआयामी संकल्पना है, जिसमें कि हमको सभी, चाहे हम लोग इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें वो भी होना चाहिए, लेकिन उसके साथ साथ जो पर्यावरण है उस पर भी हमको काम करने की आवश्यकता है। जो गरीबों के आवास हैं उनके ऊपर भी हम लोगों को काम करने की आवश्यकता है। इसके अलावा सभी जो शासकीय योजनाएं हैं उनका लाभ सब तक पहुंच सके, वो भी एक विकास का बहुत महत्वपूर्ण अंग है।
नशे को लेकर के अब आम आदमी भी मुखर होता जा रहा है। उसका ऐसा मानना है कि इंदौर शहर में जितनी बेबाकी से नशा सप्लाई किया जा रहा है, जिसके चलते लगातार अपराधों में इंक्रीमेंट हो रहा है और ऐसा कोई अपराध नहीं है आज की तारीख में जो इंदौर शहर में नहीं हो रहा। यही बोल सकते हैं कि अपराधों की भी राजधानी हो गई है, आर्थिक राजधानी तो मानी जाती थी।
देखिए, नहीं, ऐसा आप कहना तो बिल्कुल गलत होगा। मुझे लगता है कि और इसको सपोर्ट करने के लिए कोई इस तरीके का डेटा भी नहीं है, लेकिन ये ज़रूर है कि नशे के संबंध में पूर्व में भी कई कार्रवाइयाँ हुई हैं, लेकिन कुछ शिकायतें लगातार मिला करती हैं, तो इसीलिए हमने बीच में एक बैठक भी करी थी जिसमें जो एडिशनल पुलिस कमिश्नर अमित सिंह साहब हैं, वो भी आए थे। सभी स्टेक होल्डर्स को भी हमने बुलाया था। हम लोगों ने एक स्ट्रेटजी बनाई है और निश्चित रूप से अभी चुनाव के बाद में, आचार संहिता के बाद में हम लोग इस पर युद्ध स्तर पर काम करेंगे। अलग अलग एजेंसीज हैं, अलग अलग प्रकार के हमको कार्रवाइयाँ करने की आवश्यकता है और जो आपने मुद्दा उठाया है निश्चित रूप से गंभीर और इस पर बहुत ही गंभीरता से काम किए जाने की आवश्यकता है। हम लोग निश्चित रूप से इस संबंध में आगे काम करेंगे।
कलेक्टर साहब, जब नाला टेपिंग की गई थी तब सपना ये देखा गया था कि 2030 तक की तैयारी हो गई है, पर जब पहली ही बारिश हुई तब सारे सपने धरातल पर धराशायी होते हुए नजर आए और इंदौर के तमाम दिग्गज जनप्रतिनिधि, चाहे कैलाश विजयवर्गीय की बात की जाए, मालिनी गौड़ की बात की जाए, सभी का दबे छुपे शब्दों में यही कहना था कि कहीं ना कहीं नाला टेपिंग में कुछ बड़ी खामियां हैं जिसके चलते शहर भुगत रहा है। कैसे देखते हैं?
देखिए, पहले तो मैं ये क्लियर करना चाहूँगा कि नाला टैपिंग और जो बारिश का पानी है, इनका आपस में कोई भी संबंध नहीं है। नाला टैपिंग का जो उद्देश्य होता है, जो सीवर लाइन का जो उद्देश्य होता है, उसमें हाउस होल्ड से हम लोग सीवर का पानी लें और उसको आखिरी तक लेके जाएं जहां तक एसटीपी है, और एसटीपी से शुद्ध करके उसको जो भी कोई नाला है, नदी है या किसी स्टॉर्म वाटर में हम लोग छोड़ें। जो बारिश का पानी होता है उसके मैनेजमेंट के लिए स्टॉर्म वाटर की लाइन डाली जाती है और वो जब रोड का काम किया जाता है उसके साथ स्टॉर्म वाटर की लाइन डाली जाती है। कई बार गलतफहमी ऐसी हो जाती है कि जो सीवर की लाइन है इसको मान लिया जाता है कि बारिश के पानी को बहाने के लिए भी इसी लाइन का प्रयोग हमको करना चाहिए। कई जगह पर ऐसे उदाहरण भी देखने को मिले कि बारिश का पानी निकालने के लिए जो चैम्बर थे सीवर के उनको तोड़ा गया, लाइन को तोड़ा गया और उसको सीधा नदी में मिलाया गया, जो पूरी तरीके से गलत था। सीवर जो है वो पूरी तरीके से एक अलग सिस्टम से चलता है और स्टॉर्म वाटर बारिश का पानी जो है पूरे अलग तरीके सिस्टम से चलता है। दोनों को हमको अलग अलग करके देखने की आवश्यकता है। लेकिन ये बात सही है कि जो हमारे एस टी पीज़ बने थे और लाइनें जो डाली गई थी उनमें कहीं ना कहीं कमियां रही हैं, जिसकी वजह से इसमें एक बहुत बड़ा उसका कारण ये भी है कि हमारे लाइनों का मेंटेनेंस नहीं हो पाया। मेंटेनेंस ना हो पाने के कारण लाइनें चोक कर गई और जिसकी वजह से वापस सीवर जो है वो नदी में मिलने लगा। दूसरा, इस गलतफहमी की वजह से कि स्टॉर्म वाटर का पानी, बारिश का पानी इससे निकाला जाएगा, कई लाइनें फोड़ भी दी गई, जिससे कि पानी जो है वह जो सीवर है जो वापस उसमें नदी में मिल रहा है। इसीलिए हम लोग आगे इस प्रकार की कोई गलतियां ना हो और इस प्रकार का कोई कन्फ्यूजन ना हो, हम लोग इस बार आईआईटी इंदौर को अपने इस पूरे अभियान में शामिल कर रहे हैं और उनसे पाँच साल का एमओयू हम लोग कर रहे हैं, जिसमें कि सिंहस्थ से पहले सभी नदियां शुद्ध हों और उसके बाद भी शुद्ध रहें, ऐसा पाँच साल का एमओयू उनके साथ है। आज शाम को उनके साथ जो प्रोफेसर हैं उनके साथ हमारी पहली बैठक भी है। निश्चित रूप से जो जनसंख्या के अनुमान हैं उनमें शुद्धता हो, जो हमारी तरफ से लाइनों का नेटवर्क डाला जा रहा है उनमें किसी तरीके की गलती ना हो और काम जो है वो गुणवत्तापूर्ण हो, ये सारी चीज़ें सुनिश्चित करी जा सकें। इसके लिए आईआईटी के साथ में एक बहुत ही लॉन्ग टर्म एमओयू और उसके साथ में एक बड़ी टीम वाला एमओयू हम लोग करने वाले हैं, जिससे भविष्य में इस प्रकार की चीज़ों की पुनरावृत्ति को रोका जा सके और किसी भी हालत में 2027 तक कान और सरस्वती दोनों नदियों को शुद्ध करके क्षिप्रा शुद्धिकरण करने का जो हमारा प्लान है उस पर हम लोग अब काम करेंगे।
क्या कुछ नवाचार आने वाले समय में देखने को मिलेंगे जिला प्रशासन की ओर से?
देखिए, हमारा प्लान ये है कि एक बड़े विज़न के साथ में इंदौर में काम किया जाए और इंदौर को इस तरीके से विकसित किया जाए कि एक तरफ ये बेंगलोर और पुणे जैसे जो शहर हैं उनका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसकी बराबरी भी कर सके, लेकिन जो गलतियाँ उन बड़े शहरों के प्लानिंग में हुई हैं उनको भी किसी तरीके से हम लोग दूर कर सकें। इसके लिए जो ईस्टर्न और वेस्टर्न रिंग रोड है हमारी एनएच की, वो लगभग पूरे ज़िले की सीमा से होते हुए जाती है, उसको पैमाना मानते हुए, उसको आधार मानते हुए उस दिशा में हम लोग प्रयास करें कि अगले 25-30 सालों में किस तरीके से शहर जो है वो ग्रोथ करेगा और उसके लिए क्या-क्या इंफ्रास्ट्रक्चर और दूसरी चीज़ें होनी चाहिए, उस पर हम लोग काम कर रहे हैं। एक विज़न दो हज़ार सैंतालीस भी इंदौर के लिए हम लोग बना रहे हैं कि दो हज़ार सैंतालीस में इंदौर कैसा दिखेगा और उसके लिए अलग-अलग विभागों को क्या करने की आवश्यकता है, किस तरीके से प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को लाने की आवश्यकता है, कैसे उस पर काम किया जाना है, उस पर भी हम लोग बैठकर विचार मंथन कर रहे हैं। बाद में इस पर सभी जनप्रतिनिधियों, मीडिया और समाज के सभी वर्गों की वो भी ली जाएगी, सलाह भी ली जाएगी। कुल मिला के जितनी भी मास्टर प्लान की रोड्स हैं वो सारी की सारी बना दी जाएँ और हमारे शहर में वर्टिकल ग्रोथ को और ज़्यादा प्रमोट किया जाए। जो नए हम लोग ग्रीन बेल्ट तो बनाए ही बनाए, पुराने जो ग्रीन बेल्ट थे उनको किसी तरीके से हम लोग रिक्लेम करें। यहाँ की जो पानी की उपलब्धता है उसको सतत रूप से कैसे बनाया जा बनाया जाके हम लोग रख सकें, उस हेतु भी काम किए जाने की आवश्यकता है। तो जितने भी पहलू हैं उन पर हम लोग एक एक तरीके का विजन डॉक्यूमेंट तैयार कर रहे हैं और सभी पे सभी विभागों के साथ में मिलजुल कर काम किया जाएगा।
सर, इंदौर के इंफ्रास्ट्रक्चर को तो बहुत मजबूत कर दिया, परंतु उतनी गति से हरियाली नहीं देखी गई। बहुमंजिला इमारतें खड़ी हो गई। आज हम गर्मी की सभी लोग चर्चा करते हैं कि प्रचंड गर्मी है इंदौर शहर में और काफ़ी सारे हास्य व्यंग भी सोशल मीडिया पर तेज़ी से चल रहे हैं गर्मी को लेकर के, परंतु हम पेड़ पौधे लगाने को लेकर के इतने जागरूक नहीं हैं। बीच में वृहद स्तर पर ये काम शुरू भी किया गया था, पर पिछले कुछ समय से फिर ये ठंडे बस्ते में है कि नए पौधे नहीं लगाए जा रहे हैं।
देखिए, हम लोग इस बार जो आगे का मास्टर प्लान आ रहा है उसमें हम लोग ये कोशिश करेंगे कि ग्रीनरी को और कैसे बढ़ाया जा सके और पुराने जो हमारे ग्रीन बेल्ट हैं मास्टर प्लान के उनको चिन्हांकित करके किसी तरीके से अगर शासकीय ज़मीन है तो उस पर तत्काल हमारा ग्रीनरी का काम हो जाए, अगर प्राइवेट ज़मीन है तो उसको किस तरीके से इंसेंटिवाइज़ किया जाए उस पर हम लोग काम करेंगे।
तो ये थी हमारी इंदौर कलेक्टर आशीष सिंह से विशेष चर्चा। नए चेहरे के चेहरे के साथ फिर होंगे हाजिर। मुझे दे दीजिए इजाज़त और बने रहिए RED INDIA 24 के साथ।